नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अन बॉक्सिंग आज कल फ्लिपकार्ट और अमेजोन के बहुत ही दमागेदार सील चालो है यहां पर हमारे पास है दो प्रोड़क्त जिसमें से एक है स्मार्ट वाच और दूसरा है वह है स्मार्ट बैंड जो बहुत ही अमेजिंग प्राइस में आपको इस सेल में अविलिबल मिलने वाले है तो यहां पर जो सबसे पहला प्रोड़क्त है वो है ओनर का मैजिक वाच टू जिसे आप दी परफेक्ट स्मार्ट वाच बोल सकते हो क्योंकि इसके अंदर आपको अमुलेट डिस्प्लेई, GPS, 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड, Bluetooth कॉलिंग, Built-in, Storage तो यहां पर जो दूसरा प्रोड़क्त है वो है ओनर बैंड 6 जिसके अंदर आपको काफी बड़ा सा अमुलेट डिस्प्लेई देखने मलता है, 5 ATM वाटर रेजिस्टन्स है, धेर सारे और भी फीचेस अंद फंक्शन्स है, इसकी प्राइजिंग है सिर्फ और सिर्फ स्मार्ट वाच या फिर स्मार्ट बैंड परचेस करने का तो इस वीडियो को पूरी तरीके से देखी है, सबसे पहले यहां पर हम क्विकली अन्बॉक्स करेंगे ओनर मैजिक 2 स्मार्ट वाच को, यह है उसका बॉक्स पैकेजिंग यहां पर आपको कई सारे डीटल इसके द प्रोवाइड के है, विच चारजिंग केबल और फाइनली यहां पर आपको देखने मलते है, इसके यूजर मैनुवल और क्विक स्टार्ट गाइड, सबसे पहले यहां पर हम करते है, स्मार्ट वाच को पार आउन, यहां पर आपको लैंगवज सिलेक करना है, यहां पर जो आप स्टे करते हैं, यहां पर आप देख सकते हो Smartwatch आचुके है, जैसके आप इसके बैख करते हो ना, जो smartwatch है वो यहां पर पैर हो जाती है, स्बूल स्मार्ट वाच, तो यहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे, इसके वैल्ल कॉलिटी को लिएके, यहां पर आपको 46mm का यह actual watch देखने मिलता है and यहाँ पर उन्होंने चार कोल ब्लाक कलर इसके अंदर प्रोवाइड के है यहाँ पर आपको steel body इसकी देखने मिलते है so completely metallic build उन्होंने प्रोवाइड के है पीछे की तरफ यहाँ पर आपको sensors और charging point देखने मिलते है right hand side पर यहाँ पर दो navigation button उन्होंने प्रोवाइड के and यहाँ पर आपको completely replaceable silicon straps भी देखने मिलते है so yes guys यहाँ पर इस particular smart watch की जो build ना बहुत ही बढ़िया निकल के आती है and फिर हम बढ़ते है इसके display की तरफ तो यहाँ पर उन्होंने 1.39 inch का AMOLED display प्रोवाइड के है जिसका resolution है 454 by 454 जो बहुत ही high resolution display है and इसके अंदर आपको always on watch faces भी देखने मिलते है जिने आप customize कर सकते हो and brightness को लिखे अगर मैं बात कर रहो ना तो indoor lighting conditions में भी and outdoor lighting conditions में भी बहुत ही बढ़िया तरीके से इसका display आपको visible हो जाएगा so guys यहाँ पर display आपको बहुत ही top notch देखने मिलता है AMOLED display and high resolution display and उसी के साथ हम बढ़ते है इस watch के UI की तरफ so guys सबसे पहले यहाँ पर आपको home screen देखने मिलते है फिर बाद में यहाँ पर silent option भी है कई सारे settings आपको देखने मिलता है right hand side पर यहाँ पर आपको widget देखने मिलता है continuous heart rate monitoring फिर यहाँ पर उन्होंने stress monitoring प्रोवाइड किया है फिर यहाँ पर weather forecast music control भी देखने मिलता है and music इसके help से आप play भी कर सकते है जिसे हम थोड़ी time में check out करेंगे and यहाँ पर main menu में जाते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको workout को option देखने मिलता है and जी हाँ guys यहाँ पर आपको 100 plus workout modes देखने मिलते है and यहाँ पर उन्होंने pool swimming का भी option इसके अंदर include किया है and यह watch है 580M water resistance तो directly आप पाने में इसे up to 50 मिटर सक सबमर्च करके रख सकते हो फिर भी यहाँ पर आपको tension लेने की ज़रुवत नहीं है and guys next menu में यहाँ पर आपको workout record देखने मिलता है जहाँ पर हमने outdoor walking किया था उसका complete detail information यहाँ पर आपको visible हो जाता है इसे भी हम थोड़ी time में check out करेंगे and नीचे की तरफ यहाँ पर आपको health parameters देखने मिलता है जैसे कि heart rate monitoring, spo2, health records, stress monitoring guys इसे भी थोड़ी time में हम चेक करेंगे and फिर यहाँ पर आपको breathing exercise, call log, contacts फिर यहाँ पर music control, barometer का option उन्होंने provide गया है and नीचे की तरफ यहाँ पर आपको notification, weather condition, stopwatch, timer, alarm, flashlight, find my phone, setting option देखने मिलता है and guys setting में यहाँ पर आप Bluetooth earbuds connect कर सकते हो, display setting कर सकते हो, sound setting फिर यहाँ पर जो vibration, strength है उसे भी set कर सकते हो, D&D फिर यहाँ पर जो button है ना, down button उसे customize कर सकते हो auto detection, workout mode, फिर यहाँ पर system की information जहाँ पर reset, power on, power off कर सकते हो and about the device का भी menu आपको देखने मिलता है so guys काफी बढ़िया तरीके से इस watch का UI उन्होंने design किया है and guys अभी हम बात करेंगे यहाँ पर इस watch के health tracking की तो इसके अंदर आपको continuous heart rate monitoring उन्होंने provide किया है काफी accurately आपका heart rate यह track करता है उसी के साथ SPO2 monitoring and यहाँ पर आपको stress monitoring का भी feature देखने मिलता है and yes guys intensive test तो बनती है तो यहाँ पर हमने table पर इसे place किया था and यहाँ पर आप देख सकते हो heart rate हो गया या फिर SPO2 हो गया कोई भी reading आपको smart watch पर देखने नहीं मिलती है directly एक pop आ जाता है where the smart watch properly so जी हाँ guys यहाँ पर आपको काफी accurate health tracking के results इसमें देखने मिलने वाले है and उसे के साथ यहाँ पर हमने इसमें outdoor walking भी किया था and आप देख सकते हो smart watch के उपर complete जो data है ना आपको visible हो जाता है बहुत ही detail में यहाँ पर graph charts आ चुके है and similarly यहाँ पर application के उपर भी आपको सारा data visible हो जाएगा and yes इसके अंदर आपको GPS प्लस GLONOS भी देखने मिलता है तो आप देख सकते हो यहाँ पर complete जो map है ना कि कहां से कहां तक आपने walking किया था कितना distance cover किया था उसके सारे details आपको application में visible हो जाएगे so जी हाँ guys health tracking wise यहाँ पर आपको काफी detail information देखने मिलती है अगर आप कोई भी sports mode यहाँ पर use कर रहे हो plus यहाँ पर आपको real time voice assistant भी देखने मिलता है so guys यहाँ पर जो health tracking वाला parameter या फिर sports parameter ना बहुत ही accurately इस smart watch में आपको देखने मिलता है and yes इसके अंदर आपको bluetooth calling का feature भी देखने मिलता है तो यहाँ पर हम इससे test करते है hello Raj भाई hello sir hello sir कैसे हो राज भाई मैं एक गम बढ़िया sir अच्छा मेरे को एक बात बता हो मेरी आवाज कैसी आ रही है clear आ रही है sir clear आ रही है ना मतलब यह watch में बात करो watch से बात करो तो clear आ रही है या disturbance है कुछ no sir no disturbance no disturbance clear आ रही है एक दम clear आ रही है ना yes sir thank you so much for the review so guys जो call conversation था ना बहुत ही बढ़िया तरीके से हो रहा था मतलब voice transmission and voice reception बहुत ही अच्छी तरीके से इस smart watch में आपको देखने मिलता है and yes यहाँ पर इस smart watch में आपको 4GB का internal storage भी देखने मिलता है जिसकी help से आप music इसके अंदर transfer करके directly bluetooth headphone smart watch के साथ connect करके आप enjoy कर सकते हो so यहाँ पर मैं आपको एक short demo बताते हो कि कैसे आप directly smart watch के उपर music play कर सकते हो and guys अभी हम बढ़ते हैं इस watch के application के UI की तरफ so guys यह है उसका health application जहाँ पर सबसे पहले आपको steps आपने कितना distance cover किया कितने calories burn के वो आपको visible हो जाते है फिर यहाँ पर आपको exercise record देखने मलते है and yes यहाँ पर हमने इस watch में outdoor walking किया था उसका complete record यहाँ पर आपको visible हो जाएगा आपकी pace अगर आपको monitor करने है फिर यहाँ पर आपको charts visible हो जाएंगे यहाँ पर आपका average heart rate, pace, cadence, altitude फिर यहाँ पर detail में information भी आपको visible हो जाते है इस काफी detail में info आपको इसके workout की यहाँ पर देखने मलते है फिर यहाँ पर sleep, आपका weight, stress monitoring, SPO2 के भी results आपको visible हो जाएंगे and फिर यहाँ पर exercise का option उन्हें ने दिया है तो directly आप exercise को यहाँ से trigger कर सकते हो and devices में आप देख सकते हो honor magic watch 2 connected है जहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको इसकी battery देखने मलती है फिर यहाँ पर activity records फिर यहाँ पर आपको online watch faces देखने मलते है यहाँ पर आपको धेर सारे more than 100 plus watch faces इसमें देखने मलेंगे and yes अगर आपको customize करने है तो यहाँ सी आप customizable watch face इसमें add कर सकते हो आपके हिसाब से and नीची के menu में यहाँ पर आपको health monitoring का option देखने मलता है जहाँ पर true sleep monitoring, continuous heart rate monitoring उसे आप adjust कर सकते हो troubleshooting का option भी उन्होंने दिया है music control, alarm, weather reports, favorite contacts आप इसमें add कर सकते हो notification का option देखने मलता है device setting में यहाँ पर Bluetooth disconnection, reminder, reach to wake का option मैंने enable किया है factory reset and firmware update का भी option उन्होंने provide किया है and yes यहाँ पर अगर आपको music इसके अंदर add करना है तो यहाँ पर बस आपको जाना है music section में manage music पर click करना है and यहाँ पर आप देख सकते हो फिलाल मैंने 3 song इसके अंदर load किया है अगर आपको additional song add करना है तो बस add songs में जाना है and यहाँ पर आप directly music इसमें add कर सकते हो क्योंकि guys 4GB का internal storage आपको इसके अंदर देखने मलता है तो इस काफी बड़ीया तरीके से इस application को उन्होंने design किया है and guys battery को लेके अगर मैं बात कर रहो ना watch की तो यहाँ पर आपको up to 14 days के battery life देखने मिलते है अगर आप continuously connected रख रहे हो ना अपके smartphone के साथ तो आपको आराम से 6-7 days के battery life यहाँ पर देखने मिलने वाले है तो battery life बहुत ही amazing है इस smart watch में and यह जैसे मैंने आपको बताया ना यह एक perfect smart watch है AMOLED display, Bluetooth calling, GPS, inbuilt storage डिरेकल आप Bluetooth headphones भी directly watch के साथ connect कर सकते हो यह बहुत ही amazing features है सिर्फ और सिर्फ रूपीज 8,999 रूपीज की price में लिमिटेड डील है 10th this month 10th October तक यह डील है तो अगर किसी को इस particular watch को check out करना है ना तो link में नीचे description box में drop कर रहा हो ज़रूर जाके check out कीजिए and yes guys उसे के साथ हम बढ़ते हैं अगले band की तरफ जो है Honor Band 6 so guys यह है Honor Band 6 का box packaging जहाँ पर box के पीछे की तरफ आपको धेर सारे features and functions देखने मिलते है तो जैसे हम इसे unbox करते हैं सबसे पहले वो actual smart band आपको देखने मिलते है and yes बहुत ही premium build quality इस particular band में उन्होंने provide किये तो इस band को फिलालम रखते साइड में फिर यहाँ पर आपको देखने मिलते है इसका magnetic charging cable and finally उन्होंने यहाँ पर provide किये इसके कुछ user manuals तो guys सबसे पहले यहाँ पर smart band को करते है power on and यहाँ पर आपको language select करना है so health application में जाके बस आपको यहाँ पर search करना है and आप देख सकते हो यहाँ पर honor band 6 आ चुका है and जैसे आप इसके उपर click करते हो जो band है वो pair हो जाता है so guys यह है honor band 6 तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे इसके build quality को लेके तो यहाँ पर उन्होंने metallic casing इसके अंदर provide के जहाँ पर side में आपको honor की branding देखने मलते है and yes यहाँ पर back panel पर आपको polycarbonate material देखने मलते है जहाँ पर उन्होंने sensors and charging point provide के right hand side पर यहाँ पर आपको quick access toggle button उन्होंने दिया है and yes इसके अंदर आपको silicon strap देखने मलते है जिनने आप replace भी कर सकते हो so guys in all जो build है ना बहुत ही बड़ी है यहाँ पर निकल किया थे इस particular smart band की and yes फिरम बढ़ते है इसके display की तरफ तो यहाँ पर उन्होंने 1.47 inch का amulet display इसके अंदर provide किया है जो बहुत ही high resolution के साथ आता है अगर मैं बात कर रहा है तो indoor lighting conditions and outdoor lighting conditions में भी बहुत ही अची तरीके से इसका display आपको visible हो जाता है so guys जो display ना बहुत ही बड़ी है amulet display आपको देखने मलता है इस particular smart band में और उसी के साथ बढ़ते है इस band की UI की तरफ so guys सबसे पहले यहाँ पे आपको home screen देखने मलता है and जैसे आप यहाँ पे tap करके press करोगे यहाँ पे आप different different watch faces इसमें set कर सकते हो कुछ इस तरीके से उपर से नीचे swipe करते हैं यहाँ पे आपको quick access toggle देखने मलता है फिर यहाँ पे weather forecast, music control and यहाँ पे आपको activity का भी visit इसमें देखने मलता है and जैसे आप यहाँ पे नीचे से उपर swipe करें यहाँ पे आपको notification panel देखने मलता है and यहाँ पे जो power on button है उसे press करते है यहाँ आपको workout का menu देखने मलता है फिर भी आपको tension लेने की ज़रुवत नहीं है फिर यहाँ पे next menu में आपको workout record देखने मलता है जहाँ पे हमने outdoor walking किया था उसका complete detail information यहाँ पे आपको visible हो जाएगा and नीचे की तरफ यहाँ पे heart rate, spo2 फिर यहाँ पे activity record, sleep, stress monitoring जिसे हम थोड़ी time में यहाँ पे check out करेंगे and यहाँ पे आपको breathing exercise, music control, notification, weather condition, stopwatch, timer, alarm, flashlight, find my phone, settings का option देखने मलता है and settings में आप display हो गया, vibration alerts, फिर यहाँ पे D&D, auto detection, workout mode, system information and about the device यहाँ पे find कर सकते हो so guys काफी बढ़िया तरिके से इस band का UI उन्होंने design किया है and guys अभी हम बात करेंगे इसके कुछ health parameters की, तो जी हाँ इसके अंदर आपको continuous heart rate monitoring देखने मलता है काफे accurately यहाँ पे आपका heart rate यह track करता है, उसी के साथ उन्होंने यहाँ पे SPO2 monitoring भी provide किया and finally यहाँ पे आपको stress monitoring का भी function देखने मलता है and yes, यहाँ पे जो health tracking के results है बहुत ही accurate है but guys, intensive test तो यहाँ पे बन दिया है, तो यहाँ पे हमने table पे इसे place किया था और आप देख सकते हो, यहाँ पे SPO2 हो गया, यहाँ फिर heart rate हो गया, किसी का भी result यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलता है यहाँ पे आपको एक pop देखने मिलेगा, where is the smart watch properly so, जी हाँ, in short, accurate, health tracking आपको देखने मिलेगा plus यहाँ पे हमने outdoor walking भी किया था, इस smart band की help से and आप देख सकते हो, smart band के उपर सारी details आपको visible हो जाएंगे and similarly, इसके application के उपर भी आपको बहुत ही detail में information visible हो जाती है so, जो health tracking या फिर जो sports के parameters है ना बहुत ही अची तरीके से इस smart band में यहाँ पर work करते है and फिर हम बढ़ते हैं इसके application के UI की तरफ and guys, honor band 6 में भी आपको health application देखने मिलता है similar UI यहाँ पे भी उन्होंने provide किया जहाँ पर आपके activities, exercise, outdoor exercise जो हमने की थे outdoor walking उसका भी complete detail में information यहाँ पर आपको visible हो जाएगा chart form में भी information आपको देखने मिलता है and yes, यहाँ पर आपकी page भी आपको visible हो जाएगी so guys, detail में information outdoor walking की यहाँ पर आपको visible हो जाती है and yes, यहाँ पर stress monitoring SPO2 के भी parameters दिये है exercise में directly यहाँ से आप trigger कर सकते हो exercise code devices में आप देख सकते हो honor band 6 connected है and यहाँ पर आपको watch faces का भी option देखने मलता है online guys, उन्होंने more than 100 plus watch faces इसके अंदर प्रोवाइड किया है जिन्हें आप download कर सकते हो plus आप इसमें customizable watch face भी add कर सकते हो and जैसे हम watch में जाते हैं आप देख सकते हो यहाँ पर battery life आचुकी है नीचे की तरफ आपको health monitoring के parameters देखने मलते है जिन्हें आप enable कर सकते हो alarms आप set कर सकते हो, troubleshoot कर सकते हो weather reports में यहाँ पर हमने weather reports को enable किया है and नीचे की तरफ यहाँ पर notifications को भी हमने enable किया है आप customize कर सकते हो आपके इसाब से इसके notifications, device settings में यहाँ पर music, playback, control, raise to wake Bluetooth, disconnection, reminder भी उन्होंने दिया है factory reset का option आपको देखने मलता है and yes यहाँ पर firmware update का भी option उन्होंने प्रोवाड किया है so guys काफी अच्छी तरीकी से Honor Band 6 के इस application को उन्होंने design किया है and guys अभी हम बात करेंगे इसमें notifications की तो जी हाँ इसके अंदर आपको quick notification देखने मलता है आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे मुझे call receive हो रहा है यहाँ पर immediately smart band पर call आ चुका है and directly आप यहाँ से call को reject कर सकते हो similarly यहाँ पर SMS भी quickly यहाँ पर smart band के उपर pop हो चुका है so guys in short यहाँ पर आपको quick notification इस particular smart band में देखने मिलते है and guys battery life की अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ न तो typical usage scenario पर आपको up to 14 days की battery life यहाँ पर देखने मिलेगी अगर आप continuously connected रख रहे हो ना आपके smart phone के साथ तो यहाँ पर आपको up to 7 days की battery life देखने मिलने वाले है जो मेरे सबसे बहुती amazing battery life है इस particular smart band के लिए and guys honor band 6 एक बहुती budget smart band में बूल सकता हो जिसके अंदर आपको AMOLED display देखने मिलते है and शायदी ऐसा कोई market में smart band है जो आपको इतना बड़ा huge AMOLED display एक smart band के अंदर प्रोवाइड करेगा and इसकी pricing है safe for safe रुपिज 2,999 and yes इसकी भी pricing बहुती limited time के लिए 10th October है तो 10th October तक ही आपको यह deal available मिल जाएगी and अगर किसी को इस particular smart band को check out करना है न तो link में नीचे description box में drop कर दूँगा जरू जाके इसे check out कीजिए and guys बस यही था आज के वीडियो I hope आपको यह वीडियो पसंद आगवा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए please subscribe कीज़े हमारे channel को और दोस्तों और इक important बात please मेरे facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद